गुड मॉर्निंग एवरीवन मैं Dr.Sudha Mittal. बच्चों, पिछले वीडियो में अपन ने नेतृत्व और उसकी नेचर विशेषताओं के बारे में अध्ययन किया। नेतृत्व की एक विशेषता कि नेतृत्व प्रबंध से भिन्न है। नेतृत्व और प्रबंध दोनों में अंतर है। आज अपन वो ही अध्ययन करेंगे और इसके कार्यों को देखेंगे। Difference in leadership and management. नेतृत्व एवं प्रबंध में अंतर के संबंध में भिन्न भिन्न विचार हैं। कुछ विद्वान इन दोनों को समान अर्थों में प्रयुक्त करते हैं और तर्क देते हैं कि दोनों समान प्रकार के कार्य करते हैं। ऐसा कार्य करने वालों में कई समान गुण होते हैं और इनकी प्रकृति गतिशील तथा निरंतर प्रक्रिया की है। इसी प्रकार दोनों की कार्यशैली की समानता होने के साथ साथ दोनों दूसरों को दिशा निर्देश देते हैं एवं प्रेरित भी करते हैं। तो कुछ विद्वानों ने दोनों में भिन्नता यानी विभिन्न प्रकार के अंतर को देखा है, जैसे नेतृत्व एवं प्रबंध। पहला अर्थ जो इसका डिफरेंस है कि इसका मीनिंग क्या है, अर्थ। नेतृत्व अन्य व्यक्तियों को प्रभावित करने की कला है, जिसमें नेता दूसरों को स्वेच्छा से मिलजुल कर संबंधित कार्यों पर नेता द्वारा इच्छित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए प्रेरित करता है। और प्रबंध एक प्रक्रिया है जो किसी भी संगठन के पूर्व निर्धारित उद्देश्यों और लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु उत्पादन के संसाधनों का प्रभावी उपयोग को संभव बनाते हैं। नेतृत्व का जो उदय है वो अन्य व्यक्तियों की स्वीकृति से होता है, इसलिए इसे व्यक्तियों द्वारा निर्वाचित एक पद या पोस्ट माने जाते हैं। जबकि प्रबंधक का जो पद है वो समूह की स्वीकृति पर आधारित न होकर चुनाव पर आधारित होता है। क्षेत्र नेतृत्व प्रबंध का एक अंग है, परंतु अपने आप में संपूर्ण प्रबंध नहीं है, जबकि प्रबंध का क्षेत्र नेतृत्व से विस्तृत है। नेतृत्व का मुख्य कार्य दूसरों को पूर्व निर्धारित उद्देश्यों या लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए प्रभावित करता है, जबकि प्रबंध का क्षेत्र जबकि प्रबंध में मुख्य कार्य नियोजन, संगठन, संबंध, अभिप्रेरण आदि होते हैं। नेतृत्व में क्यों एवं कैसे के जानने की प्रवृत्ति पाई जाती है, इसलिए समस्याओं की पहचान और उसका पता लग जाता है, जबकि प्रबंधक मुख्यतः समस्याओं के समाधान में रुचि लेता है। नेता का मुख्य गुण क्या है? अपनी शैली यानी अपने ड्रामेटिक का आ, होता है। और प्रबंधक का जो गुण है वो है विश्लेषण करना, व्यवस्थित और सहनशील एवं परिश्रमी होना।
आधार बिंदु नेतृत्व का आधार बिंदु अथॉरिटी माना जाता है, जिसकी प्रकृति व्यक्तिगत होती है, जबकि प्रबंधक का आधार बिंदु अधिकार होता है जो कि उसे पद के कारण प्राप्त होता है, इसलिए यह अव्यक्तिगत माना जाता है। योग्यता एवं कला, नेतृत्व एक ऐसी योग्यता और गुण है जो अन्य लोगों को उद्देश्य की प्राप्ति के लिए उकसाता है, जबकि प्रबंध एवं व्यक्तियों को संगठित करने की कला है। गुण एवं प्रकृति, नेतृत्व प्रक्रिया प्रबंध की अपेक्षा अधिक गतिशील, लोचशील और खुली होती है, जबकि नेतृत्व की तुलना में प्रबंध अधिक संगठित, व्यवस्थित और औपचारिक प्रकृति का है। संबंध, नेतृत्व एवं अनुयायियों के मध्य व्यक्तिगत, भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक संबंध होता है, जबकि प्रबंधक, कर्मचारी और उनके अधीनस्थों के मध्य औपचारिक, विवेकपूर्ण एवं आंशिक रूप से व्यक्तिगत संबंध होता है। तो ये विभिन्न प्रकार के अंतर नेतृत्व और प्रबंध के अंदर हम देख सकते हैं। अब इसके बाद है नेतृत्व के कार्य, फंक्शंस ऑफ Leadership. विभिन्न विद्वानों ने, प्रबंधकर्ताओं ने नेतृत्व के भिन्न भिन्न कार्य बताए हैं। उनमें से चेस्टर आई बर्नार्ड ने संगठन के कार्य, संगठन के अंतर्गत जो नेतृत्व के कार्य हैं वो बताएँ। संगठन में संप्रेषण व्यवस्था करना, विभिन्न व्यक्तियों से आवश्यक कार्य करवाना और अपने समूह में संप्रेषण मार्गों का निर्धारण करना। अमेरिकन Management एसोसिएशन के अनुसार नेतृत्व सेवा करता है, निर्णय लेता है, दूसरे व्यक्तियों की प्रतिक्रिया जानने का प्रयास करता है, अपेक्षित परिणामों की प्राप्ति करता है और यह एक ऐसी सहयोगशीलता है जो अन्य व्यक्तियों से पृथक है। तो इस प्रकार से संक्षिप्त में हम नेतृत्व के विभिन्न कार्यों की का अध्ययन कर सकते हैं, जैसे उद्देश्य एवं लक्ष्य, ऑब्जेक्ट्स एंड टारगेट्स। <clears throat> जहाँ कोई नेता समूह के उद्देश्यों को निश्चित करता है, वहाँ उसका यह कार्य है कि वह निश्चित करे कि उन उद्देश्यों को कैसे प्राप्त किया जाए। उसके लिए अनुयायियों से वांछित कार्य कराने के लिए वह अपने निर्देशों द्वारा उनके कार्यों में समन्वय स्थापित करता है और समूह के प्रयत्नों की क्रमबद्ध व्यवस्था करता है। कुशल प्रशासन, एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन। नेतृत्व प्रबंध के रूप में उपक्रम का कुशल प्रशासन करता है और इसके लिए वह आवश्यक आदेश देता है, किंतु ऐसा करने से पूर्व व्यावहारिकता, उपयोगिता और निष्पादन करने वाले व्यक्ति की कार्यकुशलता पर ध्यान रखता है। स्पष्ट आदेश, कमांडिंग। नेतृत्वकर्ता का कार्य कि वह अपने से नीचे के कर्मचारियों को नियोजित, निश्चित एवं स्पष्ट आदेश दे और यहाँ का मीनिंग है कि वो लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु संप्रेषण व्यवस्था का भी उपयोग कर, अच्छे तरीके से करे, विचार करे, ताकि आपस में उनका उद्देश्यों को प्राप्त करना आसान हो सके और उनका स्पष्टीकरण किया जा सके। प्रेरणा देना, इंस्पायरिंग, अभिप्रेरण एवं प्रेरणा का संबंध मानवीय संबंधों से है जो नेतृत्व द्वारा प्रभावित किया जाता है। अतः एक नेता अपने अनुयायियों को आवश्यक प्रेरणाएँ देता है। डिसिप्लिन, अनुशासन किसी व्यक्ति या व्यक्ति किसी समूह को नियम या नियंत्रण एवं कार्यविधियों का पालन करने के लिए प्रेरित करता है। इसलिए नेतृत्व समूह एवं उसके उद्देश्य सदस्यों को अनुशासित रखता है और उल्लंघन करने वालों के विरुद्ध दंड व्यवस्था करता है। अनुशासन के प्रति व्यक्तियों की प्रशंसा करता है, सभी के साथ समान व्यवहार भी करता है। मनोबल एवं आत्मविश्वास, मॉरल एंड सेल्फ कॉन्फिडेंस। नेतृत्व व्यक्तियों में कार्य करने की आंतरिक इच्छा उत्पन्न करता है। टेरी ने कहा है, नेतृत्व शिथिल इच्छाओं को सफलता प्राप्त करने की एक उमंग में परिवर्तित कर देता है और वह अनुयायियों में नए दृष्टिकोण, नए उत्साह और नई आशा का संचार भी करता है। पहलपन, इनिशिएटिव। नेतृत्व समूह की क्रियाओं में परिवर्तन लाने के लिए कई कार्य करता है, जैसे परिवर्तन के कारण उत्पन्न होने वाली समस्याओं से अनुयायियों को परिचित कराना, श्रमिकों में पहल करने की क्षमता का विकास करना, अनुयायियों में समस्याओं से मुकाबला करने के लिए उत्साह भरना और उनके समक्ष आचरण का एक आदर्श प्रस्तुत करना। भावनाएँ एवं समस्याएँ समझना, अंडरस्टूड इमोशंस एंड प्रॉब्लम्स। अधीनस्थों की भावनाओं एवं सूचनाओं को समझना भी नेतृत्व का कार्य है। फलस्वरूप निर्णय लेने के लिए संबंधित जानकारी प्राप्त हो सके, अधीनस्थों की भावनाएँ एवं समस्याएँ समझी जा सके और उनकी मानसिक स्थिरता एवं संतोष अनुभव हो सके। परिवर्तनों को लागू करना, इम्प्लीमेंट्स चेंजेस। नेतृत्वकर्ता अनुयायियों को विश्वास में लेकर परिवर्तनों को आसानी से लागू करता है। इस संबंध में प्रोफेसर गोल्डन ने कहा कि परिवर्तनों एवं अनिश्चितताओं की दुनिया में व्यावसायिक नेतृत्व परिवर्तन प्रक्रिया का ही महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। निष्ठा वृद्धि एवं मार्गदर्शन, फेथफुलनेस एंड गाइडिंग। नेतृत्व का कार्य सामूहिक उद्देश्य के प्रति अधीनस्थों की निष्ठा में वृद्धि करना और सर्वोत्तम विधि से उद्देश्य के लिए प्राप्ति के लिए उनका मार्गदर्शन करना होता है। तो इस तरह से नेतृत्व के विभिन्न प्रकार के कार्य हैं और इन कार्यों के माध्यम से नेता या लीडर अपने उद्देश्यों की पूर्ति करवाता है और अधिक से अधिक अपने अनुयायियों से उनकी इच्छाओं को जागृत कर उनका सहयोग प्राप्त करता है। धन्यवाद।